नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका काश वित आसिस ब्लाग में दोस्तों उत्तर पर्देश के संध कभीर नगर में फेमस यूटूबर मालती चोहान का हुआ संदिक धालात मौत मौत के उनके कुछ घंटों पहले उनके यूटूब से उनका एक वीडियो आया था जिसमें उन्होंने बताया था अगर मेरी मौत होती है या कुछ भी होता है ऐसा तो उसके जिम्मेदार उनके पती विष्णूराजी होंगे और उनका यह मानना था कि उनके जो पती है वीडियो बनाएं चाहिए अपने साथ मतलब की मतलब या किसी और के शाथ मनें उन्हें कोई दिक्कत नहीं होगी और उस वीडियों हम की पत्नी यह भी करेंगे और उन्होंने यह पता चलाए है कि दोस्तो जो उन्हें ससुराल में घर बनवाया था वह मालती पेशों से ही उनका घर बना था दोस्तो अभी तो उन्हें पोश्मार्टम हुआ है और जब रिपोर्ट आयेगी तो पता चलेगा क्या हुआ है, कैसे हुआ है तो दोस्तो जैसा कि एक बार उनकी पती विशुरुर राज ने अपनी पतनी मालती चोहान का एक बार भ़र ब्याह कराया हुआ हुआ था दूसरे के साथ उसके बाद उनकी पत्नी जो की फिर अपने पती के पास आ गई थी और सुनने में दोस्तो आ रहा है कि इनका एक अफेर रादिका नामक लड़की से साथ चल रहा है क्या सच्चाई है क्या भी यह तो अभी खुलासा नहीं हो पा रहा है लेकिन यहां सच है और दोस्तों बात यह भी है कि उनके घर के आसपास अगलवल जितने भी यूटूबर हैं लड़कियां है योटूब पर अपना वीडियो बनाती हैं उनके धर का माहौल बना हुआ है कि वीडियो बनाए या ना बनाए क्या करें क्या ना करें और यह जो भी मामला पूरा है पोस्मार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही पता चलेगा कि क्या है मामला, क्या है इनकी पूरी सच्चाई और यह जो इनके पती है विश्णु राज, जो राधिकाक साथ इनका फेयर चल रहा है इसके बारे बारे भी जल्द खुलासा होने वाला है दोस्तों यहां है, यहां हर योटिवर की आवाज है कोई यूटूबर के अगर मौट हो जाती है, तो हमारा फर्ज होता है, कका हम उसे आप तर्स दिखाएं तो चले ठीक है दोस्तों जैसा भी होगा पोस्मार्टम रिबोट आने के बाद ही पता चलेगा यह ब्लॉग कैसा लगा अच्छा लगा हो तो लाइक करें सेर करें, सब्सक्राइब करें, मिलते हैं आपसकी सी निक्स ब्लॉग में